तो आपने बोला दस हज़ार के अंदर एक अच्छा सा projector बताइए। आज मैं लेके आया हूँ ऐसा projector जो कि Xiaomi का है। ये projector आपको मिलेगा दस हज़ार से काफ़ी कम प्राइस में। आज इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे, देने वाला हूँ इसका एक रिव्यू। इस वीडियो करते हैं start. BR Tech Films amazing tech videos देखने के लिए आज ही सब्सक्राइब कीजिए। स्वागत है मेरे चैनल पे। ये है Wanbo portable projector Xiaomi की तरफ से सबसे सस्ता projector स्क्रीन कास्ट के साथ में, यानी कि मोबाइल की स्क्रीन को इस पे कास्ट भी कर सकते हैं। ये है Wanbo portable projector जो कि Xiaomi का ही एक ब्रांड है। विविड लाइफ एंजॉय लाइफ ऐसे इसके ऊपर लिखा हुआ है। अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस के साथ में वीडियो को कर रहे हैं स्टार्ट। सबसे पहले डब्बे के अंदर एक और डब्बा, तो पैकेजिंग काफ़ी बढ़िया यहाँ पे देखने को मिल रही है। इस वीडियो में मैं जितनी चीज़ें बताऊंगा वो सारी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है अगर आप इस projector को लेने का सोच रहे हैं। यहाँ पे कुछ और चीज़ों के बारे में लिखा हुआ है जो कि ज़्यादा स्पेसिफिकेशन यहाँ पे मेंशन नहीं है, लेकिन वीडियो में मैं आपको सब कुछ ही बताने वाला हूँ। साइड में एक पिक्चर मिल जाएगी projector की, अगेन यहाँ पे थोड़ी सी स्पेसिफिकेशंस। बॉक्स के ऊपर प्राइस कहीं भी मेंशन नहीं है। फिलहाल में इसको अनबॉक्स करते हैं, आगे आगे बात करेंगे इसकी हर चीज़ के बारे में। तो ये रहा इसका अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा है पर्सनली। सबसे पहले आपको यहाँ पे यूज़र मैनुअल मिल जाती है, जिसमें ये जो projector है ना आपके एंड्रॉयड फ़ोन या आईओएस फ़ोन दोनों के साथ में स्क्रीन कास्ट कर सकता है। इसमें बिल्ट इन क्रोम कास्ट है। यहाँ पे projector को मैंने साइड में निकाल दिया है, उसके बाद में अंदर कुछ एक्सेसरीज देखने को मिल रही हैं। ये एक्सेसरीज सारी मैं बाहर निकाल लेता हूँ। और यहाँ पे एक क्वालिफाइड सर्टिफिकेशन है, मतलब जो कि कोई भी इलेक्ट्रॉनिक पे होता है सर्टिफिकेशन पास का। इसको अभी साइड में रखते हैं। बॉक्स के अंदर आपको मिलेगी पावर केबल, एवी केबल, साथ ही में आपको यहाँ पे मिल जाती है एक एचडीएमआई केबल, और उसके अलावा यहाँ पे हमको मिल जाती है projector की प्रोटेक्शन के लिए एक लेंस कैप। अब इसकी अगर रिमोट की बात करूं तो रिमोट इसका देखने में तो काफ़ी सुंदर सा लग रहा है, वाइट कलर का है जिसके ऊपर ब्लैक बटन्स हैं, और रिमोट एक्चुअली में देखने में ज़्यादा प्रीमियम फील होता है, लेकिन ये नॉर्मल रिमोट्स की तरह ही हैं जो आम और तरह के projectors मैंने अभी तक रिव्यू करे हैं। तो रिमोट की लुक इस तरीके से है। अब हम चलते हैं आगे और देखते हैं projector देखने में कैसा है। ये जो रिमोट है इसमें ट्रिपल ई की दो बैटरीज आपको डालनी पड़ेगी। projector के ऊपर में एक फिल्म लगी हुई है जिसको अब मैं यहाँ से हटा देता हूँ। और projector के ओवरऑल लुक्स की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे देखिए portable projector है, काफ़ी लाइट वेट है, इजीली कहीं भी कैरी कर सकते हैं। ये फिल्म को मैंने हटा दिया है, लेंस कैप साथ में मिली हुई है, जब यूज़ में नहीं है डेफिनेटली आप उसको यहाँ पे लगा सकते हैं। राइट साइड में आपको वेंट का जो है ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पे वेंट्स काफ़ी अच्छा दे रखा है। यहाँ पे बैक साइड में पावर का बटन, एवी का पोर्ट, ऑडियो के लिए आपको अगर बड़े स्पीकर्स या हेडफोन्स लगाने हैं थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जो जैक होता है वो यहाँ पे है। उसके अलावा यूएसबी का एक पोर्ट, एचडीएमआई का पोर्ट और नीचे पावर केबल आपको लगानी है। यहाँ पे एवी का पोर्ट कुछ इस तरीके से लगता है, तो जिसके पास में कोई कोई पुराना डिवाइस है यानी कि पुराना कोई सेट टॉप बॉक्स है उसको यहाँ पे एवी की मदद से भी कनेक्ट कर सकते हैं। बाकी एचडीएमआई की कनेक्टिविटी आपको मिल रही है।
पावर की केबल को मैंने यहाँ पे लगा दिया और इस तरफ में आपको मिलता है एक सिंगल स्पीकर। projector के ऊपर की तरफ में आपको फिजिकल बटन्स मिल जाएंगे यहाँ पे, और ये जो फिजिकल बटन्स हैं ना, इनका मतलब एक जो मैं ये कहूँ कि मतलब टच बोलूँ या फिर इनको ऑपरेट करने की बात करूँ तो काफ़ी अच्छा मुझे लगा है। ये कीस्टोन करेक्शन का नॉब मिल जाता है और उसके ठीक आगे आपको फोकस वाली नॉब मिल जाती है, जिससे आप इसके लेंस को एडजस्ट कर सकते हैं। इसका लेंस वैसे ही काफ़ी अंदर की तरफ है तो थोड़ा सा ही बाहर आता है लेंस, बहुत ज़्यादा बाहर नहीं आता और काफ़ी अंदर तक इसका लेंस जो है चले जाता है। तो इसको आप फोकस करते टाइम एडजस्ट कर सकते हैं। अगर मैं इसके प्रोजेक्शन डिस्टेंस की बात करूं तो मिनिमम 1.2 मीटर की दूरी पे आप इसको रख सकते हैं और मैक्सिमम आप इसको जो है 3 मीटर की दूरी पे ही रख सकते हैं। अब क्योंकि एक portable projector है तो इसका जो आपको मैक्सिमम स्क्रीन साइज मिलेगा वो 120 इंच तक का होगा। तो ये है इसका मैक्सिमम स्क्रीन साइज, और अगर इसका मिनिमम स्क्रीन साइज की बात करूं तो 40 इंच है। projector के नीचे आपको ट्राइपॉड माउंट का ऑप्शन मिल जाएगा, साथ ही में डस्ट फिल्टर यहाँ पे दे रखा है, जिस पे एक स्टिकर है उसको मैंने हटा दिया है। और ये डस्ट फिल्टर के नीचे में जो है स्क्रू से आपको इसे खोलना पड़ेगा, यानी कि स्क्रू ड्राइवर से इसके स्क्रू को हटाना होगा और उसके बाद में आप इसका डस्ट फिल्टर निकाल के क्लीन कर सकते हैं। तो एक या दो महीने में अगर आप रेगुलर projector यूज़ करते हैं, वैसे मैं कहूँगा हर महीने इस डस्ट फिल्टर को निकालिए और एक बार इसके डस्ट फिल्टर को क्लीन कर लीजिए। अगर मैं यहाँ पे ल्यूमेंस की बात करूं तो यहाँ पे ल्यूमेंस सर्टिफाइड नंबर मिल रहा है आपको, और जब ANSI lumens की बात होती है यानी कि अमेरिकन नेशनल स्टैंडर्ड्स की, तो यहाँ पे एक सर्टिफाइड नंबर ऑफ ल्यूमेंस आपको मिल रहा है। ये जो है ये 300 ANSI lumens पे रन करता है, जो कि एक छोटे रूम के लिए काफ़ी सही है। बाकी एक बजट projector है, portable projector है, तो अब हमको देखना होगा कि एक्चुअली में इसका जो रियल टाइम परफॉर्मेंस है वो कैसा है। इस projector के जो कॉन्ट्रास्ट रेशियो है वो है two thousand is to one. Power का बटन मैंने यहाँ पे दबा दिया है, लाइट ब्लिंक हो गई है पावर के बटन पे छोटी सी, और यहाँ पे लेंस पे हमारी जो है लाइट्स आ गई है। अब हम इसको अपनी ग्रे वॉल पे है चेक करने वाले हैं, देखेंगे कि इसमें पहले स्क्रीन कास्ट करके कि स्क्रीन कैसे कास्ट होती है इसमें, उसके बाद में हम इस पे कुछ वीडियोस को प्ले करके देखेंगे। projector को मैंने ऑन कर दिया है, दिन का समय है, रोशनी है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। चेक करना है कि ये जो 300 ANSI lumens है, क्योंकि 300 lumens ANSI की भी बात हो तो वो उतना ज़्यादा ब्राइट नहीं होता जो कि एक full HD में होता है। ये एक HD projector है लेकिन ये full HD files को सपोर्ट करता है। यहाँ पे मैंने बूट कर लिया है। बूट करने के बाद में फर्स्ट मेन्यू आपको कुछ इस तरीके से मिलेगा। मैं यहाँ पे फोकस को थोड़ा सा एडजस्ट कर लेता हूँ, उसके बाद में कीस्टोन को भी मैं यहाँ पे हल्का सा एडजस्ट कर लेता हूँ। तो ब्राइटनेस में ऑपोजिट साइड से विंडो से लाइट आ रही है, इसका डिस्प्ले कुछ इस तरीके का है। अब यहाँ पे जो मेरा प्रोजेक्शन हो रहा है वो 80 इंच का है। ये इसका मेन्यू है, इसमें वाईफाई डिस्प्ले का ऑप्शन है। projector को आपको वाईफाई से कनेक्ट करना होगा, वो मैं आपको भी आगे बताऊंगा। एवी, HDMI कोई भी सोर्स आप सेलेक्ट कर सकते हैं। बाकी मीडिया प्लेयर में जाएंगे तो आपकी यूएसबी वाली फाइल्स प्ले हो जाएंगी। ये projector वैसे HD projector यानी 720p वाला projector है, लेकिन ये projector में आप full HD files को डायरेक्टली अपनी पेन ड्राइव से प्ले कर सकते हो।
Default aspect ratio sixteen to nine का है, जिसको आप फोर टू थ्री पे चेंज कर सकते हो। बाकी आप इसमें कलर सेटिंग्स को भी चेंज कर सकते हो, जो कि आपको एक अच्छा ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पे। बाकी इसके अलावा यहाँ पे साउंड के थोड़े बहुत ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। टाइमर का ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। अब करते हैं पहले इसके स्क्रीन वाला जो कास्ट वाला ऑप्शन है उसको यूज़, और फिर देखते हैं कि स्क्रीन कास्ट इस पर कैसे होती है। तो अभी भी पीछे से लाइट आ रही है, मैंने लाइट्स को अभी ऑफ नहीं किया है, वो बाद में करूंगा। वाईफाई में अगर आप जाएंगे तो आपको यहाँ पे projector का वाईफाई दिखाई देगा। बाकी आपको अपने फ़ोन पे स्क्रीन कास्ट कुछ इस तरीके से करना है। अब मैं इसको थोड़ा डिटेल में आपको समझा देता हूँ। आपके फ़ोन जो होता है ना, एंड्रॉयड फ़ोन, उसमें स्क्रीन कास्ट का ऑप्शन होता है। अगर आप आईफोन यूज़ कर रहे हो तो आपको इसकी सेटिंग में जाके स्क्रीन कास्ट को एयरप्ले पे सेलेक्ट करना है, तो आप तभी कर पाओगे। आईफोन को यहाँ पे कनेक्ट करने के लिए आप जो है आईफोन की डेटा केबल से भी कनेक्ट कर सकते हो, और आईफोन में आपको पहले इस projector के वाईफाई से आईफोन को कनेक्ट करना है। सारी चीज़ें ऑन स्क्रीन यहाँ पे मेंशन कर रखी है। इस projector के अंदर जो है वाईफाई है, लेकिन ये एक एंड्रॉयड projector नहीं है। और एंड्रॉयड projector मैं काफ़ी ढूंढ रहा था, मुझे समझ में नहीं आया क्योंकि उनमें Android Version काफ़ी पुराना होता है। ये projector मुझे अच्छा लगा और Xiaomi का था, तो मैंने सोचा क्यों ना इसको ट्राई किया जाए, क्योंकि Xiaomi की चीज़ें, Xiaomi काफ़ी सारी स्पेसिफिकेशंस कम दाम में दे देता है। अब यहाँ पे हमें एंड्रॉयड में स्क्रीन कास्ट कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूँ। अब ये जो स्क्रीन आएगी इस पे आपको ओके का बटन दबाना है। ओके का बटन दबाते ही यहाँ पे कुछ सेटिंग्स आ जाएंगी। वाईफाई पे क्लिक करना है और आपके पास में वाईफाई होना चाहिए या फिर आपके पास एक दूसरा मोबाइल होना चाहिए जिससे आप हॉटस्पॉट देके इसे कनेक्ट करेंगे। जिस वाईफाई से आपका projector कनेक्ट होगा उसी वाईफाई से आपका वो फ़ोन कनेक्ट होना चाहिए जिसकी स्क्रीन को आपको कास्ट करना है। एक बार जैसे ही projector पे वाईफाई कनेक्ट हो जाता है, आप अपने फ़ोन को भी उसी वाईफाई से कनेक्ट कर लो। फ़ोन में स्क्रीन कास्ट का ऑप्शन होता है, उस पर क्लिक करो, आपको projector का नाम दिखेगा। फ़ोन की स्क्रीन इस तरह से यहाँ पे कास्ट हो जाएगी। फ़ोन की स्क्रीन यहाँ पे कास्ट मैंने कर ली है और इस समय मैंने लाइट्स को भी ऑफ कर दिया है। अब यहाँ पे फ़ोन का डिस्प्ले यहाँ पे आ रहा है, लैंडस्केप या पोर्ट्रेट, फ़ोन को जैसे पकड़ोगे वैसे ही यहाँ पे काम होने वाला है। अब यहाँ पे देखो स्मूथनेस बराबर है, स्मूथनेस में कोई भी दिक्कत नहीं है, स्मूथ चल रहा है। अब मैंने यहाँ पे फ़ोन के अंदर, डिवाइस के अंदर मतलब जो वीडियो पड़ा था उसको प्ले किया है, यानी अभी मैंने फ़ोन के अंदर कुछ नहीं चलाया। फ़ोन मेरा उसी वाईफाई से कनेक्ट है जिस वाईफाई से मेरा projector कनेक्ट है, और यहाँ पे क्रोमकास्ट की मदद से, बिल्ट इन क्रोमकास्ट है, इसमें स्क्रीन हमारी जो है यहाँ पे कनेक्ट हो गई है। अभी मैंने एक वीडियो चलाया है, यहाँ पे एक वीडियो मेरे फ़ोन में पड़ा हुआ था, एक कभी शूट किया था मैंने घूमते वक्त, तो ये वीडियो मैंने यहाँ पे जो है प्ले कर दिया है। प्ले पॉज कर सकते हैं। उसके अलावा ये वीडियो मेरे फ़ोन में, मतलब फ़ोन के अंदर जो स्टोरेज है उसमें पड़ा हुआ है। ये वीडियो भी मेरा है, मेरे चैनल पे ये वीडियो मिल जाएगा माइक्रोफोन का। मेरे चैनल पे माइक्रोफोन के वैसे बहुत सारे वीडियोज़ हैं। तो यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये वीडियो भी अब चल चुका है। अब मैं यहाँ पे कुछ और फाइल्स को प्ले कर रहा हूँ। वीडियो क्लैरिटी अब आप देख रहे हो, ये जितनी भी क्लैरिटी आप देख रहे हो ये स्क्रीन कास्ट के थ्रू देख रहे हो। अब एक चीज़ को और क्लियर कर लेता हूँ, जब हम स्क्रीन कास्ट करते हैं ना तो वीडियो क्लैरिटी उतनी नहीं मिल पाती जितनी कि डायरेक्ट मिलती है। अब इस projector के अंदर जो है ना बिल्ट इन स्पीकर है, अब मैं यहाँ पे जो वीडियो प्ले करूंगा, आप इसकी साउंड सुन लो, पहले पहले साउंड का अंदाज़ा ले लो कि projector में साउंड कैसी आती है। तो अभी इसी वीडियो की मैं वॉल्यूम खोलता हूँ, आप projector पे साउंड सुनो, सारी आवाज़ जो आपको projector से सुनाई देगी।
चलिए स्टार्ट करते हैं। BR Tech Films amazing tech videos देखने के लिए आज ही सब्सक्राइब कीजिए। BR Tech Films amazing tech videos देखने के लिए आज ही सब्सक्राइब कीजिए। मैं ना कुछ यूनिक से गैजेट ढूंढ रहा था अमेज़न।
आपकी मूवीज़ देखने के लिए अच्छा है। अगर आपने अभी तक कोई projector यूज़ नहीं किया है, फर्स्ट टाइम कोई projector यूज़ करना चाहते हो, मैक्सिमम 70 इंच 80 इंच ले जा सकते हो। उसके बाद में थोड़ा सा ब्लर हो जाती है जो यहाँ पे क्वालिटी है। 70-80 इंच में आपको कॉन्ट्रास्ट बढ़िया मिलेगा, मूवीज़ को एंजॉय कर सकते हो। अब आप लोगों ने मुझे कहा था 10,000 से नीचे कोई एंड्रॉयड projector बताओ। Android Version जो है ना, काफ़ी सारे projector में उस रेट में पुराना मिल रहा है, इसलिए मेरे को एंड्रॉयड projector समझ में नहीं आया। ये projector में स्क्रीन कास्ट तो आपकी हो ही रही है, तो आप अपना मोबाइल फ़ोन कनेक्ट करके आप अपने मोबाइल फ़ोन में जो मर्जी करो वो आप स्क्रीन कास्ट कर सकते हो ईजिली। बाकी इस projector का जो प्राइस है वो साढ़े सात हज़ार रुपये के आसपास है। मेरे को एक कूपन कोड भी मिला है, मैंने डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया है, लेकिन वो कूपन कोड लिमिटेड टाइम के लिए है, तो आप उसको अप्लाई करके इसका प्राइस जो है, मतलब इस प्राइस पे आपको ये जो क्वालिटी मिल रही है ना, वो सिमिलर दस बारह हज़ार रुपये वाले projectors में उसी तरह की क्वालिटी मिलती है। ये जो projector है इसमें थोड़ा बहुत कॉर्नर ब्लर होता है, तो आपके अगर प्रेजेंटेशन वगैरह देने का सोच रहे हो ऑफिस वर्क के लिए, उस मतलब का तो नहीं है। होम सिनेमा के लिए अच्छा है, मूवीज़ देखनी है मूवीज़ देख सकते हो। मैक्सिमम स्क्रीन साइज जिस पे आपको बढ़िया क्वालिटी मिलेगी वो 70 से 80 इंच के बीच में मिलेगी, जो कि एक्चुअली में बहुत ज़्यादा होता है, एक नॉर्मल टीवी से तो काफ़ी बड़ा होता है। तो मूवीज़ देख सकते हो, हीटिंग इशू नहीं मिलेगा। 3 वाट का एक स्पीकर है जो कि बढ़िया आउटपुट देता है, अलग से स्पीकर आप लगा सकते हो इसमें। और इसका जो पावर कंजम्पशन है वो है 60 वॉट्स का। 20,000 घंटे की इसकी लैंप लाइफ है, तो ईजिली, वैसे मैं अगर आपको अपना एक्सपीरियंस बताऊं, मैंने इसको लगातार 3 से 4 घंटा चलाया, मुझे ज़्यादा हीटिंग इसमें नहीं लगी। ये projector ऐसा है ना, मतलब आवाज़ भी ज़्यादा नहीं करता इसकी फ़ैन, और हीटिंग भी इतना नहीं होता, तो उस हिसाब से मुझे काफ़ी अच्छा लगा। बाकी इस पर आप मूवीज़ वगैरह आराम से एंजॉय कर सकते हो, अपने फ़ोन के साथ कनेक्ट कर सकते हो बिना वायर के, तो मज़ा ले सकते हो। ये projector मुझे प्राइस के हिसाब से बहुत अच्छी डील लगी है। तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है आपको। अब दस बारह हज़ार रुपये वाले projector से सिमिलर क्वालिटी आपको इस दाम में मिल रही है, तो भैया और क्या लोगे फिर। मैं अगले वीडियो में लूँगा। और आप ना एक से एक गैजेट दिखाता हूँ यार, वीडियोस देखा करो, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करो, हर बार कुछ नया लेके आता हूँ BR Tech Films पे। तो मैं अगले वीडियो में मिलूंगा। इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना और कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर दीजिए।